स्टुडेंट्स सो आप सभी लोग को पता है कि कोई भी कॉंपटिशन का एक्जाम हो बोर्ड के रिजल्स बहुत इंपॉर्ड होते हैं ठीक है सो आपके CBSE और ICSE के बोर्ड रिजल्ट्स आ सुके हैं सो WBZ एक्जाम में क्या क्रेटेरिया होता है क्या मतलब मिनिमम परसेंटेज आपको लाना होता है बोर्ड एक्जाम में जिससे आपको एडमेशन में कोई प्रॉब्लम ना हो ठीक है और अगर आप reserve category से बिलॉंग करते हो SCST, OBC तो आपको 40% marks लाना पड़ेगा, English की बात करूँ तो English में आपका 30% marks रहना चाहिए, ठीक है, pharmacy courses करना है तो 45% marks होना चाहिए PCMB में, ठीक है, अगर मैं कलकत्ता University और जादपूर की बात करूँ तो कलकत्ता University और जादपूर में आप 60% marks होना चाहिए PCM में, ठीक है, और अगर आप reserve category हो, तो 55% में काम चल जाएगा CU में, और वहीं आपका 45% में चल जाएगा JU में, ठीक है, चले, thank you